हाई गाईज मैं गहना वशेष्ट और आप सब का स्वागत है दा गहना शो में आज हम चूपके एक नए एपिसोड शुरू करने वाले है इसका नाम है इसमें हमारे गेस्ट है मिस्टर सुनील कुमार जो की बाइप्रोफेशन एक एड़ोकेट है जो हाई कोट में प्रैक्ट सुनीय जी मुझे एक बात बता है आप कितने साल से प्रैक्टस कर रहें है स्टाइब से चुरू नाम की बहुत ही लोग लेवल से क्यूंकि भूए बहुत ही एक स्लम से आता हूं तो मैंने पहले सुरुवात वही से कि जहाए नहीं आप रहते हैं वही माहल होता है आपके सा मेरे जोपड के बद यह शुरूट के लिए लगवाइब पड़ा है तो धी लगजारा है लुग उन्हारी के लिए लड़ता रहा है जैसा अपने कहा आप एक बहुत ही लो बैग्राउंड फामिली से है तो अपके लाइफे बहुत साथे चालेंज्ज़ रहांगे अपरी फैमिली को कन्वेंस करना कि आपको लॉयल बनना है एक एड़ुकेट बनना है वो सारा जो चैलेंज था वो कैसे कैसे क्या हुआ हुआ मुझे आपकी शुरू से जर्दी लेकर आज तक की सारी चेले बताई है देखी कैसा है कि मेरे पैरेंस को कन्वेंस नहीं पड़ा कि कि विकॉस आम सण अप मादर और एड़ू गोस्तों मेरी मादर लोग बोलते हैं मां के पारण में जननत थे बोलते वे सुना है लेकिन मेरी लाइफ में ने देखाए मेरी मा ने मुझे सब कुछ बनाया है चैलेंजस तो बहुत थे 27 साल की जो राते थी वह बहुत ही काली थी लेकिनों बोलते है ना जब अरजुन से कृष्मे ने बोला कि अगर भगवान आप से कुछ छीनता है ना तो आपके हाथ खाली करता है कुछ अच्छा देने के मेरे कपड़ को मेरी मही चृइल थी नदि नहीं होते थे मेरी मा अज सब कहते थी कि कंठी साड ज़नियों मे आती है मैं तीसरी मेंisen मेघी अच्छ ब산ड़ हो गया गया चैली मेरी मार ने लगी की नदे बनाय होगिए तब भी श्री कि मेरे dadara ka di man skills teacher अब उसके बाद चैलेंजेस बहुत सारे थे क्योंकि कुछ भी इन्फरा नहीं था एक दस भई आर्ट की घर में रहते थे थे वहा का इटमस्ट्री वैसा ही था मेरे सब कोड़ोसी मेरे सारे दोस्त किसी की फादर रिक्षा चला दे थे किसी की फादर वस्में थे मेरे फादर मेरे मदर लेडी स्टेलर थी तो महाल तो बहुत ही नेगेटिव था लेकिन फिर भी भीड से अलग हट के सोचना यह मेरी बच्मन से आधत रही और मैंने हमेशा सोचा कि नहीं मैं और काम सब किये मैंने मैं आठवी में फिम्सरी हाइश्कूल में बढ़ता था वहीं बढ़ मेरी माव बढ़ बनाती थी मैं उस वड़ाव को लेया कि महां उसी स्कूल के ड्रेस पर लाकर अर्टा था अर मैं उसी स्कूल को टॉप भी करता था जब 2001 1997 1998 में जब रामनाइगी पैटोली मिनिस्टर थे तब जब मैं मुझे बार बार मेरे मुझे प्राइस देने के लिए जा रहा था तब रामनाइग जी ने खुद बोला कि किसी बड़े बाप का बेटा इडिया तो मेरे प्रिंसिपल ने बोला था कि अगर हैंटो माउथ की घर का भी बेटा हो तो साधी महुरास्ता के मेरी ट्लेस में होता है तब उस समय रामनाइग जी ने मेरा इसी अपना सा प्रिंस अगर इस सबसे अगर बाद और मदर का इसलिए है कि मदर मेरी काम करके मुझे मेरे बहनों को पालना पाल के बड़ा करना बीमसी में पढ़ाना हमारे पार दवाओं की पैसे नहीं होते थे हम बीमसी स्कूल में लाइब यांशी होस्पिटल में दो रफे कि मेरी अभी अश्छास अगा करना मкихजी मेरी माष्ट आन भीमसी मेरी उस्कोल अअगा कुसा ओपू कि चर्ण वाइए हो सबस्या एफ होस्ते और मेरी से अगिस आपना पे लिए पेहली बार ट्रउस्ट है तर थे हम कि में हम समय ची मैं रहता था ठान यह है और रहीày ता стать मुह है तो मैं भी घरी था तो मेरे ही चौल में बीमसी वाले अचानक आए और चार घरो को अचाना तो तो जब मैंने देखा मेरी घर वाले तो मैं भी एड़ोकेट था मुझे भी जजबा था कुछ अलग करने का गया सिधा तो मैं उनसे पूछा कि कैसे तो नोटीस है तो वह बिना तो नहीं तोड़ सकते हो तो इस बात पर उनका घर उस दिनों नहीं तुटा और जब उस दिन नहीं तुटा तो उनका फर्स कॉंफिटेंस डेवलप किया मैं अपने अंदर फिर जैसे हो बीमसी जाले चले गए तो उनों नहीं पूछा कि इसके आगे सर क्या करना है मुला तो इसके आगे सब्सक्राइब करना पड़ेगा और वो डेवलपमेंट ऐसा था कि फिर मुझे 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 फीस पूछा तो मैंने 2009 में पहली फीस बोली तोटल पस चालीस जार में से बीस हजार जगो ने मुझे दियाना तो बीस हजार मुझे लगा था बीस तरोड की ब जार में स्वास जीता और वो इस ते बाद में मेरे एक चर्टिफिकेट बनता गया लोगों को बैलंग्टेंजे के गिन गल्फन मिलती है ने केस मिल गया का चेस मिल गया था है हाँ वोटलों में बेटर का काम कर रहा हूं मैं पोचे लगा रहा हूं जूते साफ कर रहा हूं, मैं भाजी बेच रहा हूं 100-10 रिप अच्वाइब मेरी रोज कमाई भागर दी लेकिन मेरे अंदर एक अश्वास था कि भाजी जब वी टेखा कर दा दा tam जो बऻ सकतेजिंगे अंको पि नहीं पनगा डेता है rente-टॉश वह में आव सच्छात है यह आगे कि भाजी नग सब च tätप तो पहले वहां तैररा सॉपर्सरों हो दिदेफर हonna 10ayanग के ज़ चनगता नंता है पहला केस अपने कभी जो पहला करिमिनल केस था हाह कुछ जो पहला केस था फिली परीकतिया कि सही था इक मुटकенти्जा है ठाल अज ही जो रखे हमा है ओड ले ढाइ बैखे आचिन एंड हो उसी है में का यह है द्वेस बोली तो मुझे वो वाक्या बड़ा अजीव सा लगता है कि उसका उनके साथ जो आदमिया थोड़ा थोड़ा गांग्स्रा टाइप उसने एक लाग रुपए कि जगा सवा लाग रुपए और बगल मुझे यह बोल के गया काम हो जाया चाहिए तो मैं जब मेरे वित्र हैंपोके उ तो फिर मैंने अपनी पुरी ताकत लगा होई जाना चाहिए लेकिन ठीक है फिर भी मैं वच्वन से बहुत डेडिकेटेड़ हूं देखे मेरा एक नेचर है कि अगर जैसे कोई बोल देग आप यह नहीं कर सकते हो तो फिर वहीं से मैं सुरू करता हूं कि यह क्यों नहीं कर है जब आपका अपने आप पे वरोसा होगा तो दुनिया पे वरोसाह तो मुझे वरोसा था तो मुझे इसको अगर जागूंगा जब मैं बडा पाव बेचने के लिए साम को छे वजे स्कूल से छूटके आखे सो के चार गंटे के बाद तो फिर मार्केट से जाके सारे तो अपने लगातार पड़ते हुए और अपनी मा को तकलीफ नहीं लेंगी तब तक मेरा एक रिस्क टेकर चैन अंद प्रॉफित अगर आप जादा गड़ित करें तो जीरो तो मुझे मालम था कि अगर वालवर है पैसा है दोनो है तो आपके बाद दोनों अप्शने तो काम करें या तो फिर थ्रेट लेजिए तो आहड़ा कॉंदेंगे और देखे मेरा फोड़ास एक नेचर और भी है क्योंकि मैं क्लाइं कि मेरे लिए एक अपॉर्चनिटी है एक मौका है उसके नेगेटिविटी पार्ट को नहीं देखना अगर हम सही से करते हैं अगर हम विन करते हैं तो आज रिवालोर की जगा फूलों के हार भी होते है तो जब पहली बार आपने घर खरीदा होगा जब आपनी ममा को बताया है कि 2017 में घर लिया था मेरी मां के रिवने डिव्यूर्स में उस घर को मैंने मां को दिखाया था मेरी मां बहुत ही कुछ थी फिर पीचों कुछ पैसे के वो फ्लैट था सवाचार कुरोड़का फिर कुछ फ्नैंसिल्स प्रोब्लम गए तो अचानक उसका भाव पचीस लग बढ़ा दिया गया और बढ़ाने के वज़े से फिर मुझे लगा गिया यह फ्लैट छोड़ देते हैं तो उस फ्लैट को लेके मुझे बहुत अच्छा लगा क्रिकि देखी क्या होता है वह पता नहीं पिच्छ नहीं आदा रहा लेकिन अमिता बच्छन के पिच्छ इसमें बोलते हैं कि आपको सौधा करने नहीं आता है तब आमिताब जी बोलते है कि सायद आपको भी सौधा करने नहीं आता है तो पुछते ऐसा क्यों तो बोलते हैं कि अगर आप इसका वीसला भी मांगते तो दे देता हमें तो बोलते क्या खास बात है इस लैंड में बोलते क्य करी वह भी 750 लान मांगा तो मैं दे देता उसको बहुत खुशी का दिन था My mother was also very happy, she was also very happy और हर घर का बॉम्मे में हर घर का सपना है हर आदमी को अपना चाहिए तो हर आदमी उखुशी होती है और अगर आप खुश से करते हैं इतना नीचे से आके करते हैं Actually that is commandable So, यहां तक थिन के जर्मी, इसके आगे हम कवर करेंगे अगले एपिसोड में Till then, Bye Bye